आकाशवाणी दिल्ली से प्रस्तुत है कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका Hamari Sehat.
स्वास्थ्य पत्रिका Hamari Sehat के ताज़ा संस्करण के साथ आपकी दोस्त शालिनी मित्तल। स्वीकार करें हमारा नमस्कार। श्रोताओं, बहुत सारी जानकारी समेटे है आपका ये कार्यक्रम। आज के अंक में शामिल है मासिक धर्म स्वच्छता दिवस पर जानकारी स्त्री रोग विशेषज्ञ Dr Sandhya Jain से, विश्व थायराइड दिवस पर जानकारी, साथ ही मौखिक कैंसर कारण, लक्षण और बचाव पर डॉक्टर डॉली सेठी दंत चिकित्सक से ली गई भेंटवार्ता और बढ़ती उम्र में सौंदर्य रक्षा इस विषय पर भेंटवार्ता Dr. Saumya Sachdeva से। श्रोताओं, हर वर्ष 28 मई को मासिक धर्म स्वच्छता दिवस मनाया जाता है। मासिक धर्म के दौरान स्वच्छता की आवश्यकता और महत्व के बारे में जानते हैं गुरु तेग बहादुर अस्पताल की स्त्री रोग विशेषज्ञ Dr Sandhya Jain से।
हमें ये समझना होगा मासिक धर्म एक बहुत ही नेचुरल और फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है। क्या आप जानती हैं कई कम्युनिटीज में जो, जो मेरे पेरेंटल हाउस जहाँ था एमपी में, वहाँ पे जब किसी लड़की को मासिक धर्म शुरू होता था चौदह पंद्रह वर्षों में, तो there used to be a huge celebration in the family, एक प्रॉपर फंक्शन किया जाता था। एंड आज मैं कह सकती हूँ एज अ Gynecologist कि it was a moment of celebration. किसी लड़की का मेनार्की जिसे कहते हैं कि मासिक धर्म शुरू होना, इस बात की पुष्टि करता है कि एक तो उसके अंदर बॉडी में सारे अंग ठीक से बने हुए हैं, यूट्रस है, ओवरीज हैं, दूसरा उसका हार्मोनल एक्सेस ठीक से काम कर रहा है, उसका एक्टिवेशन हो गया है। अब वो लड़की एक एक युवा के रूप में एंटर कर सकती है और उसकी प्रजनन वो शुरू कर दी है नेचर ने। तो it is definitely a moment of celebration. There are many ways कि जिससे हम हाइजीन मेंटेन कर सके तो मासिक धर्म ठीक से निकल जाता है। सो मच सो गर्ल्स उस दौरान पूरा अपना सुचारू रूप से काम करती हैं और इनफैक्ट स्पोर्ट्स भी खेल सकती हैं, सब कुछ कर सकती हैं। तो ये बहुत ही नेचुरल प्रोसेस है और इसके आसपास के मिथ्स, जैसे कि हम इक्कीसवीं सदी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं तो हमें उन मिथ्स को शेड कर देना चाहिए। महीने की महीने महीना आता है तो generally as a doctor gynaecologist हम 28 डेज का मानते हैं कि भाई हर 28 दिन के भीतर पीरियड आ जाए। बट क्या आप ये जानती हैं कि उसका normal range plus minus seven days होता है। इंडिया में इस जब पीरियड एवरेज एज अराउंड 11-12 साल पे शुरू होके जनरली एवरेज एज इंडिया में 47 इयर्स है, एक एवरेज एज, बिल्कुल उससे कम भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है। तो एक ये कंडीशन है जिसमें हम काफी सिवियर पेन देखते हैं और वो रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप यानी जनरली ट्वेंटी थर्टी इसी एज ग्रुप में हमने कॉमन पाया है।
सफ़र ना करें, आवाज़ उठाएं। हम आज की नारी हैं, दर्द होता है तो दवाई खाएंगे, कुछ तकलीफ होती है तो डॉक्टर के पास जाएंगे। मेरे जैसे बहुत सी आपकी बहनें ही हैं जो आपको हेल्प करना चाहती हैं। So just reach out to us, that's all I want to say.
Thyroid से संबंधित मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर वर्ष 25 मई को विश्व थायराइड दिवस मनाया जाता है। थायराइड ग्रंथि आवश्यक हार्मोन का उत्पादन करने के लिए जिम्मेदार है, जो मेटाबॉलिज्म, वृद्धि और विकास को नियंत्रित करती है। विश्व थायराइड दिवस का मकसद थायराइड विकारों, उनके लक्षणों और उपचारों की समझ में सुधार करना है। ये दिन अच्छे थायराइड फंक्शन को बनाए रखने में संतुलित आहार और नियमित व्यायाम सहित एक स्वस्थ जीवन शैली के महत्व पर भी प्रकाश डालता है। श्रोताओं, हर साल 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस यानी World No Tobacco Day मनाया जाता है। इस दिन को मनाने के पीछे का मकसद लोगों को तंबाकू के सेवन से होने वाले नुकसान के बारे में बताना है। तंबाकू स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक है। इसका सेवन करने से कैंसर जैसी गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। हर साल लाखों की संख्या में लोगों की मौत तंबाकू के सेवन के कारण होती है। एक्सपर्ट्स की माने तो तंबाकू के सेवन से मुंह और फेफड़ों के कैंसर की संभावना कई गुना बढ़ जाती है। मौखिक कैंसर, कारण, लक्षण और बचाव, आइए सुनते हैं इस विषय पर दंत चिकित्सक Dr Dolly Sethi से शालिनी मित्तल की बातचीत। आज हमारे साथ स्टूडियो में हैं Dr Dolly Sethi. आप दंत चिकित्सक हैं और ख़ास तौर पर आपकी स्पेशलिटी Oral Cancer में है, तो हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं डॉक्टर डॉली Akashvani के Studio में।
Thank you ma'am.
और आज क्योंकि हम आप यहाँ समय निकाल कर आए हैं तो हम चाहते हैं कि Oral Cancer पर हम विशेष तौर पर जानकारी दें अपने श्रोताओं को कि Oral Cancer क्यों होता है और इसके लक्षण और उपचार कैसे किया जाता है। सबसे पहले कार्यक्रम आरंभ करूँ, ये जानना चाहूंगी कि Oral Cancer होता क्या है।
Oral Cancer या मुंह का कैंसर मुंह के किसी भी अंग का, तालू का, जीभ का, होंठों का, हमारे मसूड़ों का, किसी भी जगह के जो सेल्स हैं वो अनकंट्रोल्ड ग्रोथ करते हैं, बिल्कुल बढ़ते जाते हैं और उन्हें हम रोक नहीं पाते, उसे ही Oral Cancer कहते हैं। Oral Cancer भारत में बहुत ज़्यादा है, बल्कि हमारे जो भारत में जितने भी कैंसर होते हैं उसमें से 45% जो है वो मुंह का कैंसर है। ये आदमियों में ज़्यादा होता है, बल्कि औरतों से दोगुना आदमियों में होता है।
तो आपने कहा कि 45% of the cancers are oral cancers, तो क्यों हो जाता है इतना और इंडिया में इसका अनुपात इतना ज़्यादा क्यों है?
Yes मैम, हमारा एक ट्रॉपिकल नेशन है, हमारे यहाँ धूप बहुत ज़्यादा है, तो लिप कैंसर तो हमारा धूप की एक्सपोजर की वजह से बहुत बढ़ जाता है, उसका रिस्क बढ़ जाता है।
हम्म, अच्छा,
दूसरा, तंबाकू बहुत ज़्यादा सेवन किया जाता है भारत में, उसकी वजह से रिस्क रेट बहुत बढ़ जाता है। जो आदमी है वो तंबाकू ज़्यादा लेते हैं, उससे रिस्क रेट आदमियों में बढ़ जाता है।
शराब का सेवन हो, डाइट में कुछ कमी हो, ये सब रीजंस हैं जिसकी वजह से Oral Cancer होता है। हमारे देश में जो हमारे ओरल हाइजीन है उस पर इतना ध्यान नहीं दिया जाता। अगर किसी को कोई दांत चुभ रहा है कंटिन्यूअसली, अंदर कोई दिक्कत हो रही है तो हम उसे टालते रहते हैं। उसकी वजह से जो इसका डेथ रेट है और Oral Cancer होने के चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं।
तो आपने बताया ओरल हाइजीन सही नहीं होना, साथ ही ट्रॉपिकल क्लाइमेट होना, और तीसरा आपने बताया तंबाकू का सेवन। और तंबाकू का सेवन एक बहुत बड़ा कारण बनता है हमारे यहाँ Oral Cancer का।
मैम बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। 80% लोग जो Oral Cancer की शिकायत लेकर आते हैं वो तंबाकू का सेवन कर रहे होते हैं।
हम्म
70% लोग जो ये शिकायत लेकर आते हैं वो हैवी ड्रिंकर्स होते हैं, शराब का सेवन करते हैं। तंबाकू का सेवन करने से इसकी रिस्क फैक्टर बहुत बढ़ जाता है Oral Cancer का, और अगर आप साथ में शराब का सेवन भी करते हैं तो ये रिस्क फैक्टर डबल हो जाता है।
हम्म हम्म। तो हम बचाव की बात बाद में करेंगे डॉक्टर साहब, पहले हम ये ज़रूर जानना चाहेंगे कि Oral Cancer के जो पेशेंट आपके पास आते हैं तो वो किन लक्षणों के साथ आते हैं?
मैम आमतौर पर जो पेशेंट आते हैं वह नहीं जानते कि उनको कोई दिक्कत है, उनको किसी चीज़ की आदत पड़ चुकी होती है, वो नहीं बता पाते कि उनको कोई दिक्कत हो रही है। तो हम जनरल चेकअप में ही देखते हैं कि हाँ ये कुछ अलग है, इसका टेस्ट करवाइए, बायोप्सी करवाइए, तो कुछ देखेंगे कि क्या दिक्कत है। लेकिन कई बार पेशेंट आते हैं जिनका कोई अल्सर है, वो दवा दारू करने के बावजूद, दवाइयाँ लेने के बावजूद ठीक नहीं हो रहा है काफ़ी महीनों से। ये बहुत बड़ा रीज़न है, ये बहुत बड़ा लक्षण है। कोई दांत है जो आपको काट रहा है गाल पर, गाल पर गांठ बन रही है, पुरानी गांठ है, आपको दर्द नहीं है, वो भी Oral Cancer का एक लक्षण हो सकता है।
अच्छा।
मुंह में कोई सफेद दाग है, कोई लाल दाग है, कहीं पर दर्द है, आपको खाना चबाने में दिक्कत हो रही है, खाना निगलने में दिक्कत है, ये सब लक्षण है Oral Cancer के।
तो डॉक्टर साहब, जैसे हम अक्सर सुनते हैं जब हम कैंसर की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि ये एक स्टेजेस में होता है और शुरू की जब स्टेज होती है तो पता भी नहीं चलता है, तो ऐसा ही कुछ क्या मौखिक कैंसर के साथ भी होता है?
मैम ऐसा ही होता है मौखिक कैंसर के साथ। जैसे मैंने आपको बताया, काफी लोगों को नहीं पता होता कि उनको Oral Cancer है, वो सिर्फ एक दांत के दर्द की दिक्कत लेकर आते हैं और वो बाद में हम जानते हैं कि इसके नीचे सिस्ट या गांठ बनी हुई है जो कैंसर का रूप भी ले सकती है।
हम्म। तो इसकी भी ऐसे ही स्टेजेस होती हैं?
जी हाँ मैम, शुरू शुरू की स्टेजेस में अगर ये पकड़ में आ जाता है तो 80% चांस है कि आप पूरे ठीक हो जाएंगे।
ओके। हम्म हम्म
लेकिन 20 से 30% केसेस ऐसे होते हैं जो बहुत लेट पकड़ में आते हैं, तो उन केसेस में जो हमारा प्रोग्नोसिस है, जो हमारा आगे चलकर इलाज का असर है, वो कम हो जाता है।
हम्म हम्म।
Oral Cancer में ये जानना बहुत ज़रूरी है कि स्टेज के अलावा ये कैंसर हुआ कहाँ है। Oral Cancer अगर होंठ पे हुआ है तो आपका इलाज बहुत अच्छा हो सकता है, बिल्कुल संभव है Oral Cancer पूरी तरह ठीक हो सकता है। लेकिन अगर जीभ में हुआ है तो उसका जो इलाज है वो देर तक चलेगा और उसमें दिक्कत होगी और उसके चांसेस प्रोग्नोसिस कम होते हैं।
तो बहुत सारी चीज़ें आपने बताई और मुंह में कई जगहों पे ये कैंसर हो सकता है, तो ये डायग्नोसिस करना सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है किस जगह का कैंसर है मुंह में भी।
बिल्कुल
तो ये डायग्नोसिस की जो प्रक्रिया है वो क्या होती है, कौन से टेस्ट किए जाते हैं, किस तरह पहचान की जाती है ट्रीटमेंट करने से पहले?
मैम, इसमें सबसे पहले चेकअप ही है।
आप हर छः महीने में दंत चिकित्सक के पास जाकर, डेंटिस्ट के पास जाकर चेकअप करवाएं, ताकि अगर कुछ भी चीज़ छोटी सी भी है तो वो पकड़ में आ जाए। अगर डेंटिस्ट को लगता है कि कोई दिक्कत है, कोई गांठ उभर रही है, कहीं मुंह खोलने में दिक्कत हो रही है, कहीं कोई निशान बन रहा है सफ़ेद या लाल, या कोई छाला है ऐसे जो ठीक नहीं हो रहा, तो बायोप्सी होती है। बायोप्सी से ही ये क्लियर होता है। उसके अलावा और भी इमेजिंग टेस्ट हैं जिनसे ये क्लियर होता है कि कैंसर है या नहीं है और किस स्टेज पर है। उसके बाद ही इलाज हम प्रारंभ कर सकते हैं।
तो इलाज क्या होता है बेसिकली? जैसे पकड़ में आ गया कि इस स्टेज का कैंसर है, इस जगह पर ये कैंसर है, तो किस तरह से आप ट्रीटमेंट मॉड्यूल तय करते हैं?
मैम, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, Oral Cancer का ट्रीटमेंट डिपेंड करता है बेसिकली कि कैंसर किस जगह पर है। तालू के कैंसर का ट्रीटमेंट और प्रोग्नोसिस अलग चलेगा, जीभ का कैंसर है तो उसका अलग चलेगा, और कितना आपको हिस्सा उसका इन्वॉल्व करना है मुंह का। इसमें सबसे मेजर जो है वो है ट्रीटमेंट सर्जरी। हम वो हिस्सा हटा देते हैं जिसमें दिक्कत हो रही हो। इसके साथ साथ कितना हिस्सा हटाना है, कितने पे कैंसर दिख रहा है और कितना हमने बढ़ना है। कुछ लोगों की पूरी तालू की हड्डी काट दी जाती है, किसी की पूरा नीचे का जबड़ा काटना पड़ता है, किसी के छोटे से ही हिस्से में काटने से ही वहीं रुक जाता है कैंसर। इसके अलावा कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी और टारगेट ट्रीटमेंट जो है वो हम हम साथ में कर सकते हैं।
जैसे बाकी कैंसर्स का ट्रीटमेंट होता है लगभग उसी तरह से इसका भी ट्रीटमेंट किया जाता है।
जी हाँ मैम।
तो कौन सा मुंह का कैंसर ऐसा है जो बहुत ज़्यादा पाया जाता है?
मैम, स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा एक ऐसा कैंसर है जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है। हमारे मुंह की जो लाइनिंग होती है मोस्टली स्क्वेमस सेल से, चकोर सेल से बनी हुई है। यही सेल्स हैं जो सबसे ज़्यादा ग्रो करते हैं। इन्हीं पे जो स्मोकलेस टबैको या स्मोक वाला टबैको सिगरेट्स, उनका असर, अल्कोहल का असर सबसे ज़्यादा होता है। तो अगर कहीं कोई चुभ रहा है दांत या कुछ, तो वो उसी पे सबसे ज़्यादा असर डालेगा।
तो आपने बताया कि सर्जरी, कीमोथेरेपी और रेडिएशन ये डिसाइड करता है डॉक्टर देखने के बाद स्थिति। तो क्या अगर एक बार पेशेंट ठीक हो जाता है, उसका कैंसर पकड़ में आके एक बार वो रिवाइव कर जाता है, तो क्या इसके चांसेस हैं कि वो दोबारा हो सकता है?
जी हाँ मैम, हर कैंसर की तरह ये भी दोबारा हो सकता है।
हम्म हम्म।
हम जब एक कैंसर का ट्रीटमेंट करते हैं तो हम फाइव ईयर सर्वाइवल रेट लेके चलते हैं कि पाँच साल तक ये कैंसर कितने लोगों को दोबारा हुआ और नहीं हुआ। हम जब एक ट्रीटमेंट करते हैं तो हम एक पाँच साल का लेकर चलते हैं। आपको कंटिन्यूअसली अपना ध्यान रखना पड़ेगा। आपको जिस वजह से कैंसर हुआ है, टबैको, अल्कोहल, धूप, वायरस, खान पान, इन सब का ध्यान रखना पड़ेगा ताकि आगे ये रिवाइव ना हो, कैंसर सेल्स दोबारा ग्रो करना शुरू ना करें।
यानी रेगुलर चेकअप बहुत इसमें ज़रूरी हो जाता, बहुत ज़रूरी होता है।
बिल्कुल मैम, बहुत ज़रूरी है ये।
तो आपने बताया कि इस रेगुलर चेकअप के साथ ऐसा मतलब हो ही ना, ये सबसे अच्छी चीज़ है कि कोई बीमारी हो ना, इससे अच्छी तो कोई बात नहीं हो सकती। तो हम बात करना चाहेंगे कि इसका बचाव कैसे हो कि ये बीमारी हो ना। तो आपने शुरू में बात की थी कि खान पान भी इसमें बहुत मैटर करता है कि क्या आप खा रहे हैं, क्या आपका लाइफस्टाइल है, तो ये भी बताइए कि किस तरह से इसका बचाव किया जा सकता है।
मैम, हेल्दी डाइट हर चीज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हेल्दी डाइट और एक्सरसाइज से हमारी बॉडी की, हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है, किसी भी कैंसर सेल या किसी और बीमारी से लड़ने की ताकत बढ़ती है। तो हेल्दी डाइट ज़रूर लें। विटामिन बी, विटामिन सी, ये सब बहुत ज़रूरी है हमारी डाइट में हो। फाइबर लें, शुगर लेवल थोड़ा कम करें। जितना हम अपनी डाइट को हेल्दी रखेंगे उतना हम बीमारियों से लड़ पाएंगे, उतना कैंसर सेल्स ग्रो नहीं कर पाएंगे। सबसे बड़ा कारण जो Oral Cancer का है, मौखिक कैंसर का है, वो है तंबाकू। तंबाकू चाहे सिगरेट की फॉर्म में हो, चाहे पान की फॉर्म में हो, चाहे सुपारी हो, ये बहुत बड़ा रीज़न है कैंसर होने का।
हमारे बहुत सारे श्रोता जो इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं और अगर वो तंबाकू की लत से पीड़ित हैं तो कृपया डॉक्टर साहब की बात मानें और दूर रखें अपने आप को तंबाकू से या इस तरह के किसी भी अल्कोहल सेवन से, क्योंकि ये आपको बहुत बुरी तरह से प्रभावित कर सकता है और मुंह का कैंसर जैसी बीमारी आपको गिरफ्त में ले सकती है। डॉक्टर साहब, चलें इससे पहले कुछ खास बात हमारे श्रोताओं के साथ आप साझा करना चाहें, कोई ऐसा केस, कोई ऐसी बात जो आपको लगता है आप शेयर करना चाहेंगे।
मैम, कैंसर के ऐसे बहुत सारे केसेस आते हैं। मेरे पास लास्ट ही एक 20 साल का लड़का आया, वो गांव से सिर्फ दिल्ली घूमने आया था। जब वो मेरे पास आया तो उसके ऊपर के दांत हिल रहे थे। इतनी एज में, इस उम्र में दांत हिलना कोई अच्छी बात नहीं है।
हम्म हम्म।
हमने आगे उसे बायोप्सी के लिए रेफ़र किया और एक दो महीने के अंतराल के बाद हमने टेस्ट के बाद हमने पाया कि उसे पेट का कैंसर है जो मुंह तक पहुंच गया है।
ओह!
बहुत दुख की बात है कि वो ज़्यादा जी नहीं पाया, छः महीने के अंदर ही उसकी मृत्यु हो गई।
हुँ, हुँ।
अगर हर मुंह का चिकित्सक बायोप्सी की सुविधा रखे अपने पास और हम बायोप्सी जल्दी जल्दी कर पाएं, कम से कम स्टेज में Oral Cancer हमारी पकड़ में आ जाएगा और हम उसका इलाज कर पाएंगे।
हुँ, हुँ।
बायोप्सी एक बहुत ही छोटा सा टेस्ट है जो बहुत मुश्किल नहीं है, हर जगह किया जा सकता है, बहुत ज़्यादा उपकरण भी नहीं चाहिए उसके लिए। अगर ये सुविधा सब जगह मिल जाए तो जल्दी से जल्दी मुंह के कैंसर का पता चल सकेगा और हम उसका उपचार शुरू कर सकेंगे।
जी, तो जैसा आपने बताया इसमें समय बहुत क्रिटिकल होता है कि जितनी जल्दी पता चले और उस बीच में जितना कम अंतराल हो टेस्ट में और फाइनल फाइंडिंग में।
बिल्कुल मैम।
तो मैं ये भी जानना चाहूँगी कि अगर किस कोई कैंसर पेशेंट आपके पास आता है तो ट्रीटमेंट में लगभग कितना समय लगता है?
मैम, ये जो है डिपेंड करता है कि उसे किस स्टेज का कैंसर है और किस जगह का कैंसर है।
हम्म।
जो होंठ का कैंसर है वो कम समय लेता है। अगर स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा में भी अगर स्टेज जो है इनिशियल है तो वो जल्दी ठीक हो जाएगा, और अगर वो स्टेज बढ़ गई है और अगर जीभ का कैंसर है तो वो बहुत जल्दी बाकी शरीर में भी फैल जाता है। जब वो बाकी अंगों में फैल जाएगा तो फिर उसका इलाज उतना ही लंबा और मुश्किल हो जाता है।
डॉक्टर साहब, आपने समय निकाला, आप स्टूडियो में आई और इतनी सारी जानकारी आपने हमारे और श्रोताओं के साथ साझा करी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you ma'am.
मौखिक कैंसर, कारण, लक्षण और बचाव, अभी आप इस विषय पर भेंटवार्ता सुन रहे थे। विशेषज्ञ थे दंत चिकित्सक डॉक्टर डॉली सेठी। बात कर रही थी शालिनी मित्तल।
आप सुन रहे हैं कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका Hamari Sehat.
आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में जितना मुश्किल अपनी सेहत का ध्यान रखना है, उतना ही मुश्किल अपनी त्वचा की देखभाल करना भी है। उम्र चाहे कोई भी हो, लेकिन अपनी सुंदरता बनाए रखना हर किसी के लिए बहुत जरूरी होता है। ऐसे में त्वचा की चमक को बढ़ाने के लिए लोग अक्सर अलग-अलग तरीके अपनाते हैं। आइए हम आपको बताते हैं कि बढ़ती उम्र में कैसे आप अपनी त्वचा को सुंदर बनाए रख सकते हैं। सुनिए भेंटवार्ता, बढ़ती उम्र में सौंदर्य रक्षा। विशेषज्ञ हैं Dermatologist डॉक्टर सौम्या सचदेवा। आपसे बात कर रही हैं नीलू सूरी।
आज का रोचक अंक है बढ़ती उम्र में सौंदर्य की देखभाल, और आज इस अंक में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है कंसल्टेंट एंड असिस्टेंट प्रोफेसर चर्म रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सौम्या सचदेवा। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगी।
धन्यवाद।
अ, डॉक्टर साहब, अगर बढ़ती उम्र की बात करें तो हर इंसान चाहता है कि मैं युवा रहूं, झुर्रियां ना पड़े, तो अगर हम एंटी एजिंग प्रोसेस को, इस प्रक्रिया को समझना चाहें तो कैसे समझेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि एजिंग होता कैसे है, मैनिफेस्ट कैसे करता है, कैसा दिखता है।
जी।
तो जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, चेहरे पे झुर्रियाँ आने लगती हैं, हमारा जो चेहरा है वो डल हो जाता है, टाइटनेस कम हो जाती है, फाइन लाइंस आ जाती हैं, कुछ ओपन पोर्स हो जाते हैं छोटे-छोटे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इसके अलावा छोटे-छोटे गड्ढे हो जाते हैं काले रंग के, जिनको एज स्पॉट्स बोलते हैं। चेहरे का जो रंग है वो अनइवन हो जाता है, मतलब कहीं पे सांवला और कहीं पे डार्क।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो इस तरीके से एजिंग मैनिफेस्ट होती है और ये 25 साल की उम्र के बाद आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी है।
जी, जी।
वैसे तो आपको हमेशा ही ध्यान देना चाहिए, बट अगर आप 25 साल के बियॉन्ड आपकी एज है तो आपको एजिंग को प्रिवेंट करने के लिए एफर्ट्स ज़रूर लेने चाहिए।
हम्म, हम्म, जी। हम्म, हम्म। जी डॉक्टर साहब, अक्सर एज की बात करें तो एक जहन में आता है शब्द सुनने को, हमेशा ही लगता है कोलेजन। हर वक्त डॉक्टर साहब कहते हैं जी कोलेजन की कमी हो रही है, ये कोलेजन क्या है?
हम्म। तो कोलेजन जो होता है वो हमारी स्किन के अंदर प्रोड्यूस होता है और ये जैसे जैसे उम्र बढ़ती है कोलेजन कम हो जाता है।
जी।
कोलेजन का काम ये होता है कि ये इलास्टिसिटी और आपकी स्किन को हाइड्रेटेड रखता है, मतलब मॉइस्चराइज्ड रखता है और स्किन को टाइट रखता है। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो कोलेजन कम हो जाता है।
हम्म, हम्म।
तो बहुत सारी चीज़ें होती है जिससे कोलेजन कम होने की से बढ़ता है, मतलब कोलेजन ज़्यादा जल्दी कम होता है, जैसे कि पोल्यूशन, अच्छा खान पान ना होना, स्मोकिंग करना, यूवी एक्सपोजर, ज़्यादा यूवी एक्सपोजर, जो ज़्यादा बाहर जाते हैं या सनस्क्रीन का उपयोग नहीं करते हैं, उनको जल्दी कोलेजन की कमी हो जाती है और उसी कारण एजिंग की मैनिफेस्टेशन, एजिंग की जो जिस तरीके से प्रेजेंट करता है वो बढ़ जाता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी। आपने कहा यूवी रेस भी आ जाती है या हम पॉल्यूशन की वजह से भी हो जाता है, तो इसी से जुड़ता है अगला वाला मेरा प्रश्न कि अगर फेस रूटीन की बात करें, स्किन रूटीन की बात करें, इन सब के लिए क्या रूटीन केयर होनी चाहिए डॉक्टर साहब?
जी, एक अच्छा स्किन केयर रूटीन होना बहुत ज़रूरी है और ये फर्स्ट पहला पहला स्टेप है जो एंटी एजिंग में आता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो एक स्किन केयर रूटीन में एक होता है मॉर्निंग रूटीन और एक होता है नाइट रूटीन, जिसे हम बोलते हैं एएम और पीएम रूटीन।
जी, जी। जी, जी।
तो बहुत सारे पेशेंट्स मेरे पास आते हैं, वो कहते हैं कि हमारे पास इतना टाइम नहीं है स्किन केयर रूटीन फॉलो करने का, तो मैं उन्हें कहती हूँ कि एक बेसिक स्किन केयर रूटीन आप फॉलो कर सकते हैं, उसमें दो से तीन मिनट ही लगते हैं और उसे आप अपने रोज़ के प्रोसेस में ही इंक्लूड करें।
हम्म हम्म
जैसे आप ब्रश करते हैं, जैसे आप अपना चेहरा धोते हैं, आप, आप अपने आप को रेडी करते हैं, उसी में ही आप स्किन केयर रूटीन को डालें।
हम्म हम्म
तो मॉर्निंग के स्किन केयर रूटीन में आप पहले तो चेहरे को क्लीन करें, जिसे बोलते हैं क्लेंजिंग, फिर आप मॉइस्चराइज करें और सनस्क्रीन लगाएं।
हम्म हम्म
तो ये एक बेसिक रूटीन है।
हम्म हम्म, जी जी।
इसके बियॉन्ड एडवांस रूटीन भी होता है जिसमें हम सीरम ऐड करते हैं, तो वो अलग चीज़ है, बट एक बेसिक रूटीन ज़रूर फॉलो करें।
हम्म हम्म
और नाइट में फेस वॉश करें, जिसे क्लेंजिंग कहते हैं, और उसके बाद मॉइस्चराइजर लगाएं।
हम्म हम्म,
सनस्क्रीन की बात करें तो सनस्क्रीन हर चार घंटे में अप्लाई करना है आपको, दिन में एटलीस्ट तीन बारी।
जी जी जी। हम्म हम्म हम्म
तो आप मान लो आपका दिनचर्या आठ बजे शुरू होता है तो आठ बजे लगाएं, फिर बारह बजे लगाएं, फिर चार बजे लगाएं, तीन बार आप सनस्क्रीन ज़रूर लगाएं।
हम्म हम्म। डॉक्टर साहब, आपने कहा सीरम की बात की, तो अक्सर हमें बोला जाता है कि कुछ एंटी एजिंग प्रोडक्ट्स मार्केट में मिलते हैं, कितना सही है लोगों के लिए इन चीज़ों को देखना?
सीरम जो होता है उसके अंदर एक पर्टिकुलर इंग्रेडिएंट होता है जो ज़्यादा मात्रा में होता है और ज़्यादातर वो एसिड्स होती हैं, आपको उसमें एलर्जी हो सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है।
हम्म हम्म, हम्म, जी।
अपने Dermatologist से ही पूछ के और आपके स्किन केयर टाइप के हिसाब से ही आपको प्रोडक्ट्स चूज़ करने हैं। तो सीरम भी उसी में ही आता है। सीरम कई तरीके के होते हैं और हर सीरम की अलग इंडिकेशन होती है और उस हिसाब से ही उसे दिया जाता है।
डॉक्टर साहब, अगर अ, अचानक कभी एक्ने होते हैं या पिगमेंट्स हो जाते हैं, आपने कहा जैसे अनइवन टोन हो जाती है, कहीं सफ़ेद है तो कहीं एकदम काला रंग पड़ जाता है, तो हम केमिस्ट के पास जाते हैं और बोलते हैं कि आप हमें एक्ने के लिए कुछ दे दीजिए। फिर बाद में पता चलता है कि डॉक्टर साहब बताते हैं जी आपने तो स्टीरॉइड्स ज़्यादा लगा दिए और अब तो ये बर्न हो गई। कहाँ तक हम सेफ अपने आप को कर सकते हैं इस केस?
स्टेरॉइड्स मैं आपको बताऊं हर चीज़ में नहीं यूज़ किए जाते, स्पेशली फेस पे अगर आप ज़्यादा समय तक स्टेरॉइड्स लगा रहे हैं तो आपका चेहरा ख़राब हो जाता है। इसको एक बीमारी का नाम भी दिया गया है मेडिकल टर्म्स में, इसको बोलते हैं टॉपिकल स्टेरॉइड डैमेज्ड फेशीज, जो हम मरीज़ के पर्चे पे लिखते हैं कि आपको ये प्रॉब्लम है।
हम्म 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 हम्म
इससे क्या होता है, चेहरे जो है ना पतला हो जाता है, चेहरे पे लाल लाल निशान आ जाते हैं, यूवी से डैमेज जल्दी हो जाता है। जब वो बाहर धूप में निकलते हैं तो उनको बर्निंग फील होती है, जलन फील होती है चेहरे पे।
हम्म हम्म, हम्म, जी जी जी।
और ये उन लोगों को होता है जब वो जो स्टेरॉइड्स लंबे समय पे से चेहरे पे लगा रहे हैं, और जगह पे भी लगाने से प्रॉब्लम होती है। तो स्टेरॉइड्स एक ट्रीटमेंट ऑप्शन है, लेकिन उसे सही तरीके से यूज़ करना है, सही मात्रा में और सही ड्यूरेशन के लिए, सही टाइम के लिए। ऐसा नहीं कि हम स्टेरॉइड लिखते हैं तो हम कहते हैं जैसे मर्जी यूज़ कर लो, जैसे अगर हम लिखते हैं तो हम उसको सही तरीके से लिखते हैं और उसको सही टाइम पे बंद भी करते हैं।
एंटी एजिंग क्रीम की बात करें डॉक्टर साहब, अक्सर हमें बोला जाता है कि अब आप शुरुआत कर दीजिए, कब से लगाना शुरू कर देना चाहिए?
नहीं, ऐसे कोई भी एंटी एजिंग क्रीम नहीं लगानी है, अलग अलग चीज़ें अलग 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 इंडिकेशन होती है, बट एंटी एजिंग आपको मोटा मोटा पच्चीस साल से शुरू करना है।
हम्म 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 हम्म
तो उससे पहले भी आप अपने चेहरे का ध्यान रखेंगे, बहुत अच्छी बात है, उस उससे अच्छी बात, बढ़िया बात तो कोई है नहीं।
हम्म हम्म हम्म,
तो उसमें सबसे पहले तो लाइफस्टाइल मेजर्स आते हैं, फिर स्किन केयर रूटीन आती है जो हमने डिस्कस किया, और उसके अलावा कुछ प्रोसीजर्स होते हैं जो हम करते हैं एज Dermatologist.
जी। हम्म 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 हम्म, जी। हम्म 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 हम्म। तो जो एंटी एजिंग यानी जो उम्र को दूर रखे ऐसे प्रोडक्ट्स मार्केट में कई तरह के आते हैं, लेकिन आपने ये बहुत अच्छा बोला कि वो आप डिसाइड करेंगे कि किस स्किन के लिए, कौन सी स्किन के लिए अच्छा रहेगा, ये ड्राई स्किन है या ऑयली स्किन है, किस वो आप डिसाइड करते हैं। डॉक्टर साहब, अगर विज्ञान ने इतनी तरक्की की है, अब तो फिलर्स आ गए, बोटॉक्स की बात अक्सर हम सुनते रहते हैं, तो और कौन सी प्रक्रियाएं हैं जो क्लिनिकल वे में आप लोग करते हैं जिससे कि सुंदर भी रहें और कोई साइड इफेक्ट्स भी ना रहे? डॉक्टर साहब।
बहुत सारे प्रोसीजर्स होते हैं जो हम करते हैं, केमिकल पील्स करते हैं, मेडिकेटेड फेशियल्स होते हैं, बोटॉक्स होता है, फिलर्स होते हैं, थ्रेड लिफ्ट होती है, लेज़र भी होता है।
हम्म हम्म हम्म, जी। हम्म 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 हम्म
तो ये सब प्रोसीजर्स हैं जो ज़रूरत के अनुसार, जो जिसकी जो नीड है, जो रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग की जाता है और एंटी एजिंग में ही आता है।
हम्म हम्म हम्म, जी। जी, अगर फिलर्स की बात करें, क्या होते हैं ये फिलर्स और बोटॉक्स में कितना फर्क है इन दोनों में?
तो बोटॉक्स यानी बोटुलिनम टॉक्सिन के इंजेक्शन। तो बोटॉक्स हम झुर्रियों को, रिंकल्स को ट्रीट करने के लिए दे, देते हैं और बोटॉक्स को हम मसल यानी मांस में इंजेक्ट करते हैं और वो मसल रिलैक्स हो जाती है, वो मांस में डालते हैं तो उससे जो झुर्रियाँ हैं वो ख़त्म हो जाती हैं।
हम्म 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 हम्म, जी। हम्म हम्म जी।
जबकि फिलर्स अलग होते हैं बोटॉक्स से। फिलर जो है गड्ढे भरने के लिए होते हैं।
हम्म हम्म हम्म,
हमारे फेस में, फेस की बात करें ज़्यादातर ये ट्रीटमेंट्स हम फेस पे ही करते हैं।
जी।
तो फेस में क्या होता है कि जैसे उम्र बढ़ती है तो प्रोटीन्स कम हो जाते हैं, तो उस वजह से गड्ढे आ जाते हैं।
हम्म हम्म
जैसे आंखों के नीचे गड्ढे आपने देखे होंगे, पड़ जाते हैं उम्र से, तो वो फिलर से ट्रीट करा जाता है।
हम्म हम्म
ऐसे ही आ, कोई भी आपको फेशियल फीचर इम्प्रूव करना है, जैसे कि चीक्स को एनहेंस करना है, बेटर लगे, जैसे उम्र से आपने देखा होगा कि वो ढलने लगते हैं, जी बिल्कुल, तो वो भी फिलर से किया जाता है।
हम्म हम्म हम्म, गाल थोड़े लटक जाते हैं। जी। हम्म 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 हम्म
ऐसे जॉ लाइन को शेप करना, जॉ लाइन ठीक करना, वो भी फिलर से किया जाता है, उसमें थ्रेड्स भी यूज़ होते हैं।
हम्म, हम्म, जी। हाँ। अ, डॉक्टर साहब, केमिकल पील्स की बात करें तो वो तो बहुत कॉमन सुनने में आया है, ओपीडीज में भी जाओ अगर स्किन ओपीडी में तो अक्सर डॉक्टर कहते हैं पील्स करवा लो क्योंकि अनइवन है, स्किन की टोन अच्छी नहीं है। क्या होते हैं ये पील और क्या सेफ हैं हमारे लिए?
बिल्कुल सेफ़ है अगर किसी एक्सपीरियंस्ड Dermatologist द्वारा ही किया जाए, जो आपको प्रॉपरली असेस करके सही तरीके से करे।
हम्म हम्म जी। हम्म
उसका टाइम ड्यूरेशन होता है जिसमें उसको रिमूव किया जाता है। एक तरह की, की पील नहीं होती, कई तरीके की पील होती है।
हम्म हम्म
हर पील को लगाने का अलग तरीका होता है, उसका फिर एक न्यूट्रलाइजेशन होता है, मतलब वो लगाते हैं और फिर एंड में उसको न्यूट्रलाइजर लगाते हैं।
हम्म हम्म जी।
ज़्यादातर ये पील्स एसिड्स होती हैं, एक केमिकल सोल्यूशन होता है और इसका काम ये होता है कि आपके चेहरे पर लगाते हैं और उसके बाद उस वो क्या करता है, आपकी ऊपरी परत हटाता है चेहरे की, जिससे आपका चेहरा निखर के आता है।
हम्म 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 हम्म, जी। हम्म हम्म हम्म
तो ऑफ कोर्स ये अच्छी ट्रीटमेंट है, लेकिन जिसको जैसे रिक्वायरमेंट हो वैसे किया जाए।
हम्म
घर में तो आप बिल्कुल भी मत करिए,
पील से लगा सकते हैं, यानी पार्लर्स में जाते हैं, ये सब चीज़ें ठीक नहीं है, सेफ नहीं है।
बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, आपने अपने प्रोग्राम में ये बार-बार जिक्र किया कि प्रोटीन कम हो जाता है, जीवन शैली से भी बहुत फर्क पड़ता है, तो क्या ऐसे फल खाएं, क्या ऐसी डाइट लें, सुपर फूड खाएं कि हम जवान रहें?
बिल्कुल, लाइफस्टाइल का तो बहुत बड़ा रोल है।
हम्म, हम्म।
उसमें सबसे पहले मैं कहूँगी स्मोकिंग। स्मोकिंग से झुर्रियाँ पड़ती है, सारे एजिंग के साइंस बढ़ते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
अल्कोहल ड्रिंक लेने से भी ये सारी चीज़ें बढ़ती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म,
उसके अलावा आपका डाइट अच्छा होना चाहिए, एक बैलेंस डाइट, मतलब सही क्वांटिटी में प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, विटामिन्स, मिनरल्स और फैट होने चाहिए।
हम्म। हम्म। जी।
डेढ़ से दो लीटर पानी रोज़ पिएं, ठीक है।
हम्म, हम्म।
उसके अलावा सुपर फूड्स की बात की जाए तो उसमें सिट्रस फूड्स आते हैं, लेमन हो गया, आंवला हो गया, ब्रोकली हो गया, ऑरेंजेस हो गए।
हम्म, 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 हम्म।
उसके अलावा chia seeds, flax seeds, walnuts, अच्छी क्वांटिटी में प्रोटीन लेना, योगर्ट, ये सब सुपर फूड्स होते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। और सुपर फूड के साथ मैं कहूँगी जो आपने कहा कि जी हाँ, फेस केयर रूटीन अपना ज़रूर रखें, एक सुबह का और एक शाम का, यानी सुबह भी धोएं अच्छे से चेहरे पे, फिर मॉइस्चराइजर लगाएं और चार-चार घंटे में सनस्क्रीन जरूर लगाएं।
बिल्कुल।
अ, डॉक्टर साहब, अ, थ्रेड प्रोसीजर की बात करें या मेडिकेटेड फेशियल्स, और जो हम, अ, स्पा में जाते हैं, कहीं जाते करवाते हैं, तो क्या होते हैं फेशियल्स, और थ्रेड प्रोसीजर की भी बात की तो बताएं इस पे।
जी, मैं दोनों के बारे में बताती हूँ।
जी।
मेडिकेटेड फेशियल्स यानी मेडिकेटेड मतलब ये क्वालिफाइड डॉक्टर द्वारा ही, Dermatologist द्वारा किए जाते हैं। तो आजकल ये पार्लर्स में और स्पा में होते हैं, ये गलत है, ऐसा मत करिए। उसका रीज़न मैं आपको बताती हूँ। जो मेडिकेटेड फेशियल्स होते हैं वो फेशियल होते हैं, लेकिन उसमें दवाई लगाई जाती है, तो उसमें पील लगाया जाता है, उसमें सीरम लगाया जाता है, जो मैंने आपको बताया कि वो इंग्रेडिएंट्स होते हैं, एसिड्स होते हैं, तो उसको एक क्वालिफाइड डॉक्टर ही लगाए तो बेटर है, क्योंकि उसमें कल को रिएक्शन हो सकता है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी, जी।
आप, आप पार्लर में जाते हैं और कुछ प्रॉब्लम हो गई तो फिर उसका कोई सोल्यूशन नहीं होगा, आगे प्रॉब्लम आ जाएगी आपको।
हम्म, हम्म। जी।
तो मेडिकेटेड फेशियल ये होते हैं, जिस मेडिकेटेड फेशियल का काम होता है कि वो चेहरे में ग्लो लेके आता है, ब्राइटनिंग लेके आता है, कुछ हद तक झुर्रियों पे भी एक्ट करता है, पर वो श-, छोटा शॉर्ट लिव्ड एक्शन होता है, उसको बार बार रिपीट करना होता है।
हम्म, हम्म। जी, जी।
और थ्रेड लिफ्ट प्रोसीजर जो होता है ना, वो इसलिए किया जाता है कि उम्र के साथ ना चेहरा सैग करने लगता है, गिरने लगता है, ढलने लगता है, तो चेहरे का गिरने को उठाना, चीक्स को उठाना, उसे थ्रेड लिफ्ट कहते हैं।
हम्म, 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 जी। जी। हम्म,
और इवन चिन के लिए भी किया जाता है, जो डबल चिन बन जाता है उम्र के साथ, ऐसे ही जो जॉ लाइन खराब हो जाती है, इन सब चीज़ों के लिए थ्रेड्स किए जाते हैं।
हम्म, हम्म, जी। डॉक्टर सौम्या, इतनी अच्छी जानकारी दी आज आपने हमारे स्टूडियो में आके, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
बढ़ती उम्र में सौंदर्य रक्षा, अभी आप इस विषय पर ये भेंटवार्ता सुन रहे थे। विशेषज्ञ थे Dermatologist डॉक्टर सौम्या सचदेवा, आपसे बात कर रही थी नीलू सूरी। अगर आप इस कार्यक्रम में कुछ सुनना चाहते हैं, हमें कुछ संदेश भेजना चाहते हैं या हमें कोई कार्यक्रम के बारे में सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें लिख सकते हैं। नोट कर लीजिए हमारी ईमेल आईडी। हमारी ईमेल आईडी है health A I R Delhi at Gmail dot com. इसी के साथ स्वास्थ्य पत्रिका Hamari Sehat का आज का अंक समाप्त होता है। फिर मिलेंगे अगली बार, तब तक स्वीकार करें शालिनी मित्तल का नमस्कार।
अभी आप आकाशवाणी दिल्ली से सुन रहे थे कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका Hamari Sehat. कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता थी शालिनी मित्तल।